26 विपक्ष्वी दल बीजेपी के नित्रित्व वाले एंडिये के खिलाफ दोजार चौबिस की आम चुनाव लड़ने के लिए एक गटबंदन इंडिया बनाने पर सहमती जाहिर की है इसमें साथ राजियों की मुख्यमंत्रियों की पार्टियां भी हैं समय में संख्या के लिहाद से देखे तो इंडिया गटबंदन के पास लोग सभा में 142 सदस्य हैं जबकि एंडिये गटबंदन के पास 332 सदस्य हैं वह अगर 26 पार्टिया बीजेपी विरोधी मूर्चे के रूप में एक साथ आई हैं लेकिन इस गटबंदन के कई दल कई शेत्रों में सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी भारतिय राष्ट्रे कॉंग्रेस के साथ सीधे मुकाबले में रहे हैं दूसरी राष्ट्रे पार्टी आम आदमी पार्टी का कॉंग्रेस के साथ बहतर संबंद नहीं रहा है वही अगर बात पस्चिम बंगाल, पंजाब और कीरल की करें तो ये लोग भी इंडिया में शामिल एक दूसरी से लड़ रहे हैं इस नए गटमंदन को अभी भी प्रमुक राजियों में सीटों के बटवारे के समझोते को तै करना है आज के इस रिपोर्ट में हम जानेंगे कि इंडिया में शामिल कौन है 26 वो दल जो बीजेपी की गटमंदन पार्टी एंडिये को टक कर देंगी इंडिया के 26 दलों के नाव भारतिय राष्ट्रे कॉंग्रेस अकिल भारतिय त्रडमुल कॉंग्रेस जिसे टीमसी भी कहा जाता है द्रवड मुनेत्र कडगम DMK आमाद्मी पार्टी जनितादल युनाइटेड राष्ट्रे जनितादल राज्द समाजवादी पार्टी सपा राष्ट्य लोक दल, RLD, भारतिय कम्यनिस्ट पार्टी, CPI, भारतिय कम्यनिस्ट पार्टी, मार्क्सवादी, भारतिय कम्यनिस्ट पार्टी, मार्क्सवादी, लेनिनवादी, लिबरेशन, राष्ट्य कॉंग्रेस पार्टी, NCP, शिवसेना, UBT, ज्यारकंड, मुक्ति आई यू एम एल रिवोलियोशनरी सोशलिस्ट पार्टी, आरेस्पी, आल इंडिया फॉर्वर्ड ब्लॉक, मारुमलाची द्रवड मुनेत्र कडगम, विदुथलाई चिरुथायगल काची, कोंगुनाडू मकल देसिया काची, मडितनेया मकल काची, केरल कॉंग्रिस मडी, के से 10 महीने का वक्त बचा है, ये एक लंबा समय है, और राजनीतिक समीकरन चुनाओ के समय तीजी से बदलते हैं, वह आपको बता दे कि ज्यादतर जो पार्टी अब तक किसी गटबंदन का हिस्सा नहीं है, वो विवहार से सेक्यूलर है, और उनका वोट बैंक कमूवीश है जो विवक्ष की गटबंदन का वोट बैंक है, ऐसे में अगर वो अकेले चुनावी मैदान में उतरे तो इंडिया गटबंदन को नुकसान पहुचा सकते हैं, अब तक देखकर ये ऐसा लग रहा है कि आने वाला चुनाओ दो गटबंदनों के वीच लड़ा जाएगा, एक गटबंदन सेक्यूलर होगा तो दूसरा हिंदुवादी छबी वाला होगा, लेकिन अगर ये चुनिंदा पार्टी मैदान में अकेले उतरेंगी, तो उनकी भूमी का वोट कटाव पार्टी तक सेहमत रहेगी, वैसे आपकी क्या राय है, 2024 लोकसभा चुनाओ को लेकरके हम कॉमें कॉमेंट करके जरूर बताएं